Good morning all of you. तो बच्चों, हम आज पाठ पढ़ेंगे अमर शहीद वीर नारायण सिंह, जिसके लेखक हैं डॉक्टर सुनीत मिश्र जी। ठीक है? <clears throat> आप सब जानते हैं कि प्राचीन काल से ही छत्तीसगढ़ देश का एक गौरव भूभाग रहा है। गौरवशाली भूभाग होने के कारण यहाँ पर सर्वधर्म समभाव की भावना प्राचीन काल से ही विद्यमान है। ऋषि मुनियों एवं वीर योद्धाओं ने इस अंचल का नाम देश में रोशन किया है। यह क्षेत्र जो है राष्ट्रीय एकता, सांस्कृतिक एकता की एक महत्वपूर्ण कड़ी है। इस अंचल में अनेक महान विभूतियों ने जन्म लिया तथा यहाँ की माटी को गौरवान्वित किया है। महानदी की घाटी एवं छत्तीसगढ़ के महान सपूत सोना खान के जमींदार वीर नारायण सिंह बिंझवार राजपूत का जन्म सत्रह सौ पंचानवे में हुआ था। इनके पिता राम राय सोना खान के जमींदार थे। राम राय ने ब्रिटिश संरक्षण काल के आरंभ होते ही 1818-19 में अंग्रेजों एवं भोसला राजा के विरुद्ध विद्रोह कर दिया था, जिसे नागपुर से आकर कैप्टन मैक्सन ने दबा दिया था। विद्रोह का दमन होने के बाद सोना खान जमींदारी के गांव की संख्या 300 से घटकर 50 तक सीमित हो गई थी। इसके बाद भी राम राय का दबदबा समाप्त नहीं हुआ और बिंझवारों की तलवार का जादू जो है सिर चढ़कर बोला करता था। 1830 ईस्वी में राम राय की मृत्यु के पश्चात नारायण सिंह 35 वर्ष की अवस्था में जमींदार बने। नारायण सिंह धर्मपरायण थे। रामायण महाभारत में उनका विशेष रुचि था। गुरुओं से धर्म संबंधी, नीति संबंधी शिक्षा लेते थे। बाल्यकाल से ही उन्हें तीर चलाना, धनुष चलाना, तीर धनुष चलाना, बंदूक चलाना बचपन में ही सीख चुके थे। मिलनसार और मृदुभाषी होने के साथ साथ परोपकारी भी थे। वे जनसंपर्क में विश्वास रखते थे और लोकोत्सव आदि में सम्मिलित हुआ करते थे। वे अपने कबरा घोड़े में, कबरा घोड़े पर सवार होकर गांव-गांव का भ्रमण कर जन समस्याएं जो है सुना करते थे।
उन्होंने जन समस्याओं को सुनकर ही अनेक कार्य किया करते थे। उन्होंने तालाब खुदवाया, वृक्ष लगवाया, पंचायतों के माध्यम से जन समस्याओं का समाधान करना जैसे महत्वपूर्ण कार्य किए। सोनाखान में राजा सागर, रानी सागर और नंद सागर जैसे नाम से तीन तालाब हैं, जो इस जमींदार की सच्ची लोक कल्याणकारी नीतियों के साक्षी हैं। उन्होंने स्वयं नंद सागर के आसपास वृक्षारोपण करके नंदनवन का स्वरूप दिया था। उनके पिता ने जीते जी जो परंपराएँ शुरू की थी, उन्होंने तथा उनके पुत्र गोविंद सिंह ने उनका पालन किया। कहा जाता है कि अन्याय और शोषण के विरोधी वीर नारायण सिंह जो है अल्पायु से ही अपने पिता के संघर्षों में भी साथ रहा करते थे। उसमें अपने पूर्वजों से बिसाई ठाकुर जैसी दृढ़ता, फत्ते नारायण जैसे नारायण सिंह जैसा धैर्य एवं साहस तथा पिता राम राय जैसा जन नेतृत्व करने की अपूर्व क्षमता थी, जो अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष में देखने को मिली। जमींदार बनते ही उनके सभी जनप्रिय गुणों का साक्षात्कार होने लगा। अपनी जमींदारी संभालने के बाद उन्होंने प्रजा के दुख दर्द को समझा और उसे दूर करने के लिए अनेक उपाय किए। जमींदार होने के बाद भी नारायण सिंह बहुत सादा जीवन व्यतीत किया करते थे। उनका मकान बड़ी हवेली या किला नहीं था, बल्कि मिट्टी और बांस से बना साधारण मकान था। वे आम जनता के बीच समरस होकर ही अपने क्षेत्र का दौरा किया करते थे और रैयत की समस्याओं एवं कठिनाइयों का हल खोजा करते थे। अठारह सौ चौवन के प्रारंभ में नागपुर राज्य के साथ छत्तीसगढ़ क्षेत्र भी अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया। कैप्टन इलियट ने इस अंचल की जमींदारियों का दौरा करके सरकार को रिपोर्ट भेजी। नए ढंग से टकोली अर्थात लगान नियत किया गया, जिसकी व्यापक प्रतिक्रियाएं हुई। नारायण सिंह ने भी अंग्रेजों की इस नीति का विरोध किया। 1835 से 1855 के मध्य सोनाखान जमींदारी में अनेक समस्याएं आती रही, किंतु नारायण सिंह ने उनका दृढ़तापूर्वक सामना किया। वे अपने ग्रामों को पुनः प्राप्त करने के लिए प्रयासरत रहे।
इस अवधि में अंग्रेज अपनी देशव्यापी समस्याओं में व्यस्त थे। अफगान, सिंध, मिस्र, बर्मा आदि ज्वलंत प्रश्न थे। नागपुर में रघुजी तृतीय का शासन चल रहा था। राजा अस्वस्थता के कारण छत्तीसगढ़ आकर प्रशासन देखने की स्थिति में नहीं था। यद्यपि सोना खान जमींदारी की जागरूकता से वह सतर्क था, नारायण सिंह ने इन परिस्थितियों से लाभ उठाते हुए अपने अधीनस्थ जमींदारी क्षेत्र में सुशासन स्थापित करने का प्रयास किया। सोना खान जमींदारी से टकोली की अदायगी न होने के कारण रायपुर में deputy commissioner C Elliot Narayan Singh के प्रति पूर्वाग्रह से ग्रस्त था। वह उन्हें दंडित करने की प्रतीक्षा में था। इनके लिए वह सूक्ष्म कारणों की भी खोज में सक्रिय था। कहा जाता है कि उसने नागपुर के कमिश्नर को शिकायत की कि मेरी दृष्टि में ज़मींदार का व्यवहार असहनीय एवं अत्याचारपूर्ण है। ऐसी स्थिति में उसे खालसा के व्यापारी माखन के गोदाम को ज़मींदार द्वारा लूटे जाने की सूचना प्राप्त हुई। अतः डिप्टी कमिश्नर ने नारायण सिंह को बुलवाया, परंतु आदेश की अवहेलना होने पर उनके खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी कर दिया। उनके बुलाने पर भी जब नारायण सिंह नहीं गए तो आदेश की अवहेलना किया गया है, ऐसा कहकर उनके खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट जारी कर दिया गया। हुआ यह था कि सन अठारह सौ छप्पन में छत्तीसगढ़ में सूखा पड़ा, जिसमें नारायण सिंह की जमींदारी के लोग दाने दाने के लिए तरसने लगे। खालसा गांव के माखन नामक व्यापारी के पास अन्न के विशाल भंडार थे। नारायण सिंह को यह असहाय था कि जनता भूखों मर रही है और व्यापारी अनाज भंडारों में जमा करते रहे हैं। अतः नारायण सिंह ने भंडारों के ताले तोड़ दिए और उसमें से उतना अनाज निकाल लिया जो भूख के शिकार किसानों के लिए आवश्यक था। नारायण सिंह के चरित्र एवं ईमानदारी का पता इससे चलता है कि उन्होंने जो कुछ लिया था उसके विषय में तुरंत ही डिप्टी कमिश्नर को लिख दिया, परंतु अंग्रेजों ने षड्यंत्र कर सोना खान के ज़मींदार को गिरफ्तार करने के लिए मुल्की घुड़सवारी की एक टुकड़ी भेज दी थी। और थोड़ी बहुत परेशानी के बाद संबलपुर में उन्हें 24 अक्टूबर 1856 को गिरफ्तार कर लिया गया। उन पर मुकदमा चलाया गया। वस्तुतः नारायण सिंह की राजनीतिक चेतना राजनीतिक चेतना, जागरूकता ब्रितानी अधिकारियों को चुनौती थी। इस कारण से नारायण सिंह को चोरी और डकैती के जुर्म में बंदी बनाया गया था। सोनाखान के किसान अपने नेता को जेल में देख बेचैन थे, दुखी थे, किंतु उनके पास कोई चारा नहीं था। उसी समय देश में अंग्रेजी सत्ता के विरोध में विप्लव की अग्नि फूट पड़ी थी। तो बच्चों, आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।